इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Azamdeal Ajmod Beej वजन प्रबंधन में फायदेमंद है। इसके सूजन रोधी गुणों के कारण दर्द और सूजन को कम करके इसका उपयोग गाउट के इलाज के लिए किया जा सकता है। अजवाइन के बीज कोलेस्ट्रॉल और रक्तचाप के स्तर को नियंत्रित करने के लिए जाने जाते हैं। इसके अलावा यह एक शांत प्रभाव की सुविधा देता है और अनिद्रा का प्रबंधन करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, अजवाइन के बीज वात और कफ दोष को शांत करने में प्रभावी होते हैं। दो, वे कैल्शियम, मैग्नीशियम, मैंगनीज और फास्फोरस जैसे हड्डी के अनुकूल पोषक तत्वों का भंडार हैं, जो हड्डियों को मजबूत करने में सहायता करते हैं और वृद्ध वयस्कों में ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर के जोखिम को कम करते हैं। तीन, यह उन एंजाइमों को सक्रिय करने में मदद करता है जो हड्डी के ऊतकों और उपास्थि के निर्माण के लिए आवश्यक प्रोटीन का उत्पादन करते हैं, जिससे हड्डियों की मजबूती और संरचना को बढ़ावा मिलता है। चार, एक पौष्टिक आहार के हिस्से के रूप में अजवाइन के बीज को शामिल करना आयरन स्टोर को पंप करने और अनीमिया को रोकने का एक स्वस्थ तरीका है। पाँच, यह मांसपेशियों को आराम देकर मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है और फाइब्रोमाइल्गिया से पीड़ित रोगियों के इलाज में भी फायदेमंद है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।